आपके पास oppo a3x है या फिर आपके पास oppo a3 Pro है तो उसके अंदर hotspot का डाटा लिमिट कैसे सेट कर सकते हैं, फिर device limit कैसे सेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होता है, सिंपली आप जाएंगे सेटिंग पे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन, इस पर आपको चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा पर्सनल hotspot, इस पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाता है कनेक्शन मैनेजमेंट, इस पर आपको टैप कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा डिवाइस कनेक्शन लिमिट, इस पर आपको जाना है। अब ये होता क्या है कनेक्शन device limit, तो मतलब कि जब भी आप अपना hotspot ऑन करते होंगे तो उस टाइम क्या होता है कि पाँच दस बंदे अगर कनेक्ट करके हैं तो पांच बंदे ऑटोमेटिकली आपके अगल बगल होंगे तो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाते हैं। तो अगर आपने दो लगा रखा है यहाँ पे तो सिर्फ आपके फ़ोन में दो बंदे कनेक्ट होंगे, उससे ज़्यादा नहीं होगा। बाकी अब आपको दिख जाता है डाटा यूजर लिमिट, इस पर आपको जाना है। अगर आप इस पे करके रखते हो तो वो जितना चाहे उतना डाटा यूज कर सकता है। भैया अगर गलती से आपने आईफोन वाले को कनेक्ट करवा दिया तो 10 मिनट के अंदर आपको 500 एम बी ख़त्म। तो मान के चलो अगर 20 मिनट का कर दिया तो आपको पूरा दिन भर का डाटा ख़त्म। तो इससे अच्छा क्या है कि आप यहाँ पे जाके आप अपने हिसाब से यहाँ पे डाटा ऐसे मैनेज कर लेंगे, यानी कि 200 एम बी सेट कर लिया तो अब जैसे ही उसके फ़ोन में 200 एम बी यूज होगा ऑटोमेटिकली आपका hotspot चलना बंद हो जाता है। तो इसके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ होती है, तो यहाँ से आपको कर लेना। बाकी यहाँ पर आपको ब्लॉक लिस्ट होगा, तो इसमें जिसको भी आपने ब्लॉक कर रखा होगा यहाँ पर आपका शो कर जाएगा। अब यहाँ से आपको अनब्लॉक करना है, ब्लॉक करना है, यहाँ से आप देख लेंगे। तो इस तरह से कर लीजिएगा। बाकी ये वाला ऑप्शन होता है automatically turn off personal hotspot, इसको आपको इनेबल करना है। इससे क्या होता है कि जब भी आपके फ़ोन में कोई hotspot कनेक्ट करता है या फिर जब भी आप अपने फ़ोन को hotspot कनेक्ट करके डिसकनेक्ट कर देते हो तो किसी का अगर ये मन मन्ना ऐसे ही खुला रहता है तो क्या होता है कि जब भी ये खुला रहेगा ऑटोमेटिकली कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं होगा तो 10 मिनट के अंदर ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन से बंद हो जाएगा hotspot. तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।